Hello everyone, so I hope you all are doing well. So आज हमको पढ़ना है, uh, सबसे पहले तो हम मैं आपको रिमाइंड कर देती हूँ कि हम लास्ट लेक्चर में कहाँ थे। तो याद होगा आपको ये चार्ट जहाँ पे मैंने uh, पढ़ा दिया था आपको, फ्यू लेक्चर्स में मैंने आपको पब्लिक ऑफर क्या होता है वो बता दिया था। एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर को हम कौन कौन से वे से हम उनको और शेयर्स ऑफर कर सकते हैं एंड एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय को हम कौन कौन से मेथड से उनको और नंबर ऑफ शेयर्स दे सकते हैं। नाउ जो आज हमें पार्ट करना है it will be private placement. ठीक है, तो आप देख रहे हो private placement में दो है, इन दोनों को कंप्लीट करेंगे इस लेक्चर में। तो सबसे पहला जो है private placement में, वो समझने वाली बात है कि private placement होता क्या है। तो देखो सिंपली आपके बुक में बोला गया है कि जब भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ऐसा प्लान करते हैं कि वहां पे सबको ऑफर करने के बजाय हम कुछ सेलेक्टेड ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल या इंस्टीट्यूट को हम अपने शेयर ऑफर करते हैं which is less than two hundred, counting में which is less than two hundred, मतलब अगर मैंने दो सौ से कम लोगों को ऑफर किया कोई भी शेयर्स तो उसको मैं private placement कर सकती हूँ। और वो लोग जो होने चाहिए वो सेलेक्टेड ग्रुप होने चाहिए। जैसे कि बहुत बार कंपनीज क्या होती है, पब्लिक को देने के बजाय जो बड़ी बड़ी म्यूचुअल फंड कंपनीज होती हैं, बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट होती है, बड़ी बड़ी बैंक्स होती हैं, उनको सेलेक्ट करती है, उनका नाम लिस्ट डाउन करती है और उनके पास जाके उनको ये शेयर्स जो है वो ऑफर करती है। तो ऐसा है कि क्यों क्यों ऐसा करना पड़ता है कभी कभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सोचते हैं यार सबके पास जाऊं, मतलब पब्लिक के पास अगर हम जाते हैं तो पब्लिक ज्यादा पैसे इन्वेस्ट मतलब करेंगे तो, लेकिन इतना ज्यादा उनके पास पैसे एज अ सेविंग्स नहीं होता, एज अ सरप्लस फंड नहीं होता है कि वो लमसम में हमारे अकाउंट मतलब हमारे कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे। बट ये जो लोग होते हैं जो म्यूचुअल फंड टाइप कंपनीज, जैसे कि इधर लिखा हुआ है अगर आप देखते हो तो uh, इसी सेक्शन में, हाँ, म्यूचुअल फंड, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, ये सब जो लोग होते हैं ना, ये मार्केट में ऐसे लोग होते हैं जिनके पास पैसा है, हाथों में बहुत पैसा है, और अगर आपके कंपनी की जो फाइनेंशियल हिस्ट्री है, आपके कंपनी के जो आ, उनको बैलेंस शीट है वो अगर अच्छा लगा, उनको फ्रूटफुल लगा कि यस ऐसी कंपनी में हम इन्वेस्ट करेंगे तो शायद हमारा फ्यूचर में बहुत आ, अच्छा रिजल्ट आ सकता है, तो ये लोग ना बहुत ज्यादा लमसम में पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। तो इससे क्या होता है, कंपनी को हर जगह भागने की जरूरत नहीं पड़ती, ज्यादा कॉस्ट भी नहीं लगता, क्योंकि सेलेक्टेड ग्रुप, सेलेक्टेड लोग कितने रहते हैं, not exceeding exceeding two hundred. तो देखो, when company offer its security to selected group of person not exceeding two hundred, it is called private placement. मतलब कि प्राइवेट लोगों को जिसको हम जानते हैं, जिनको हमने सेलेक्ट किया है उस ग्रुप में, उनको ही सिर्फ ऑफर करना is called as private placement. Security कौन कौन से हो सकते हैं, तो it can be shares, bond and debentures, जो हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ लिया था कि शेयर्स भी आप ऑफर कर सकते हो, या तो बॉन्ड भी ऑफर कर सकते हो, या डिबेंचर्स भी ऑफर कर सकते हो। In other word, offer it security only to identified person and not to a general public. Please highlight करना, उन्होंने आपको बोल दिया है कि ये जो ऑफर होना चाहिए वो आइडेंटिफाइड पर्सन जो हमने लिस्ट डाउन किया है उन्हीं पर्सन को क्या होना चाहिए, ऑफर होना चाहिए, and not to everyone that is general public. ये ऐसे लोग होते हैं जो मार्केट uh, में स्टैब्लिश होते हैं, uh, जाने पहचाने लो, लोग इन the sense कि इंस्टीट्यूशन या mutual fund companies. Okay, so board of director के पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी uh, जाती है जहां पे वो आइडेंटिफाई करते हैं ऐसे पर्सन्स को और इंक्लूड करते हैं सेलेक्टेड ग्रुप में, जो कि म्यूचुअल फंड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जैसे लोग uh, लोग बोल रही हूं मैं, इंस्टीट्यूशन हो सकते हैं। ठीक है, सो private placement के साथ आपको क्या देना पड़ता है, ऑफर देना पड़ता है, ऑफर लेटर देना पड़ता है अलोंग विद एप्लीकेशन। मतलब आप एप्लीकेशन दोगे और उनको एक लेटर दोगे ऑफर करते हुए कि you are under a private placement, we are offering you this this number of shares, if you like you can invest in our company. तो ऐसा एक लेटर ड्राफ्ट किया जाता है, अच्छा खासा फॉर्मल लेटर होता है, क्योंकि ये सामने वाला जो पर्सन होता है वो इंप्रेस होना चाहिए और रेडी होना चाहिए आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करके, क्योंकि क्या होता है इधर म्यूचुअल बेनिफिट होता है, आपका भी बेनिफिट हो रहा होता है क्योंकि आपको लमसम में पैसा मिल रहा होता है, और उनका फायदा ये हो रहा होता है कि कंपनी अगर अच्छी निकली लेटर ऑन, अगर उन्होंने वैसा रिसर्च किया तो उनका लेटर ऑन प्रॉफिट में से मिलने वाली जो सॉरी कंपनी में से मिलने वाली जो प्रॉफिट होगी वो डायरेक्टली किसका रहेगा, ऐसे म्यूचुअल फंड कंपनीज का रहेगा। Okay, now the share offered can be fully और partly paid up and consideration should be paid by cheque, demand draft, but not by cash. देखो जो भी पैसे होने चाहिए, सबसे पहली बात तो जो भी शेयर ऑफर हो रहा है इन लोगों को वो दो तरीके के हो सकते हैं, या तो फुल्ली पेड या तो पार्टली पेड। अभी देखो fully paid and partly paid का मतलब क्या होता है, जैसे कितने नंबर ऑफ शेयर्स है, फॉर एग्जांपल इधर मैं टू हंड्रेड शेयर्स, बहुत कम हो गया two hundred shares, for example ten thousand share of of rupees hundred each मैं एक म्यूचुअल फंड कंपनी को दे रही हूँ, ठीक है। देखो दो तरीका हो सकता है, वो दोनों तरीका आपको नीचे दिया हुआ है। एक्चुअली मुझे प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट समझाना पड़ेगा जहां पे ये फुल्ली पेड अप बोल रहे हैं, लेकिन पार्टली पेड अप सुनो। एक तो होता है, एक तो जनरल जो ऑफर होता है वो आपको क्या बोल रहा होता है कि हर एक शेयर पे सौ का सौ रुपए आपको ही पे करने पड़ेंगे, मतलब इधर ना ही फुल्ली पेड है ना ही पार्टली पेड है, मतलब सारा का सारा जो शेयर है वो अनपेड है और सारे पैसे आपसे आने वाले हैं। बट ऐसे लोगों को, ऐसे सेलेक्टेड ग्रुप को थोड़ा सा क्या देनी पड़ती है, इज्जत देनी पड़ती है। तो हम क्या करते हैं कि आउट ऑफ हंड्रेड एट्टी हम बोलते हैं कि आपको पे करना पड़ेगा और ट्वेंटी जो है वो कंपनी के तरफ से पेड मिलेगा। मतलब आ, ऐसा अगर हमने उनको दिया ना तो उनको कैसे स्पेशल फील होता है और वो सोचते, एक बार नहीं दो बार सोचते कि यार कंपनी हमें अहमियत दे रही है मार्केट में, ठीक है, हम उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंस रखते हैं, जहां पे उन्होंने ट्वेंटी रुपीस के जो शेयर्स हैं उन्होंने क्या कर दिए हैं, उन्होंने कंपनी ने ऑलरेडी पे कर दिए हैं, तो हमें सिर्फ कितना पे करने की जरूरत है, एट्टी रुपीस पे करने की जरूरत है। ये कौन सी कैटेगरी में आएगा, पार्टली पेड अप शेयर्स में, जहां पे पार्ट पेमेंट ऑलरेडी कंपनी ने अपने रिजर्व एंड सरप्लस से किया है और पार्ट पेमेंट कहां से करना है, पार्ट पेमेंट आपको करना है, ठीक है। अब फुल्ली पेड अप शेयर्स कब आता है, फुल्ली पेड अप शेयर्स मतलब आप तो समझ रहे हो कि पूरा का पूरा सौ रुपए जो है वो किसको पे करना पड़ेगा, कंपनी को ही पे करना पड़ता है। तो आप सोचोगे यार ऐसे अगर कंपनी करने लग गई तो कंपनी का क्या बेनिफिट। देखो कंपनी का एक्चुअली प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट में ऐसा लिखा हुआ है, अगर आप देखो तो प्रेफरेंस दी जाती है equity shares and security that can be converted into equity shares in future. हमने दो तरह के शेयर्स देखे थे, convert convertible and non convertible. अगर आपको याद होगा ऐसे कुछ प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं या डिबेंचर प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं एंड डिबेंचर्स भी होते हैं, ठीक है, जो फ्यूचर में कन्वर्ट हो सकते हैं या तो इक्विटी शेयर्स में या तो वो अपना पैसा क्लेम कर सकते हैं। तो कंपनी कभी कभार private placement में ऐसे प्रेफरेंस शेयर्स या डिबेंचर्स को ऑफर करती है कि आपका जो फंड है, आपका जो फंड है वो हम आपको वापस नहीं देंगे, वो हम आपको कन्वर्ट कर देंगे इनटू इक्विटी शेयर्स। तो मतलब क्या हो जाता है, अब जो प्रेफरेंस शेयर्स जो इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट होने वाले हैं उन इक्विटी शेयर्स को जो शेयर्स मिलने वाला है या डिबेंचर्स जो कन्वर्ट होने वाले हैं इक्विटी शेयर्स में, उनको जो शेयर्स मिलने वाला है वो फुल्ली पेड शेयर्स मिलने वाला है। अब उनको कुछ पे करने की जरूरत है क्या, उनको क्यों पे करने की जरूरत है?
पे करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उन जो उनका क्लेम था कंपनी के कंपनी के पास जो अमाउंट था as a preference shares and debenture, वो किसके पास है? वो कंपनी के पास ही है, फंड रखा हुआ है ना। एक्चुअली देखो दो ऑप्शंस रहता है, जो कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं या कन्वर्टेबल डिबेंचर्स रहते हैं, उनके पास दो ऑप्शंस दिए जाते हैं। ये राइट प्रेफरेंस शेयर्स या डिबेंचर्स के पास होता है कि either they want to either they want to convert their holding into shares, या जो कि पूरा का पूरा फंड है वो क्लेम करना चाहेंगे कंपनी से। तो अगर ये इस कैटेगरी में आते हैं तो उनको जो मिलने वाला इक्विटी शेयर्स होते हैं वो fully paid up equity shares होते हैं, क्योंकि ऑलरेडी कंपनी ने वो अपनी जेब से नहीं, वो प्रेफरेंस शेयर्स का जो क्लेम था कंपनी में जो देने वाली थी कंपनी, उन्होंने उस पैसे को इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट कर दिया और उसे नाम दे दिया fully paid up equity shares. समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोल रही हूँ? ठीक है, अगर आपको कन्वर्टेबल एंड नॉन कन्वर्टेबल वाला वो समझा रहेगा तभी आपको समझेगा, वरना वो आप प्रीवियस लेक्चर में प्लीज देख लेना। तो इसीलिए इधर इस पॉइंट पे थे कि इन जो ये जो लोग होते हैं सेलेक्टेड ग्रुप, या तो इनको फुल्ली पेड अप मिलता है इसके थ्रू, या तो इनको पार्टली पेड अप शेयर्स मिलता है जो कि उनको पे करना पड़ता है, या मतलब जो भी बाकी का पेमेंट है आउट आउट ऑफ हंड्रेड जो एट्टी वो पेमेंट करने वाले हैं उनको चेक में पेमेंट करना पड़ता है, डिमांड ड्राफ्ट में पेमेंट करना पड़ता है, और it should not be by cash. Cash आजकल चलता नहीं है, तो ये सारे चीजें मतलब कि ऑनलाइन डिमांड, ये चेक, डिमांड ड्राफ्ट, ये सारा सिस्टम तो है, लेकिन आप ऐसे ऑनलाइन सिस्टम भी बोल सकते हो जहां पे रिकॉर्डिंग हो सके, कैश में अलाउड नहीं है, है ना, pure cash is not allowed. Now अब नेक्स्ट वाला जो पॉइंट बोला हुआ है वो आपने जो वर्डिंग है सुन रखा है, in right issue right to renunciation is not given to applicant under private placement. अब ये रिनाउंसिएशन मतलब क्या होता है कि अगर किसी म्यूचुअल फंड कंपनी को ये ऑफर नहीं पसंद आया तो क्या वो म्यूचुअल फंड कंपनी खुद ना लेके किसी और को ऑफर कर सकती है क्या? जैसे राइट, अगर आपको राइट शेयर्स में याद होगा तो अगर मैं कंपनी की एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स थी और मुझे ऑफर हुआ राइट शेयर, तो अगर मुझे वो वाला ऑफर नहीं चाहिए रहेगा तो मैं अपने फ्रेंड को, मैं अपने रिलेटिव को वो ऑफर दे सकती हूं। ऐसा right to renunciation existing share holders के पास रहता है in case of right issue. But इनके पास रहता है क्या? इनके पास नहीं रहता है। Not given to applicant under private placement, company has to get approval of share holder through special resolution. Same, जब भी कंपनी को private placement करना रहेगा तो कंपनी को क्या लेना पड़ेगा, अपने एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर से स्पेशल रेजोल्यूशन। स्पेशल रेजोल्यूशन का कंसेप्ट मैंने बता रखा है कि आपको अपने जो एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स है उनका परमिशन लेने के लिए आपको कुछ रेजोल्यूशंस पास करने पड़ते हैं। उसमें से एक रेजोल्यूशन स्पेशल है जहां पे आपको पचहत्तर percent of sitting equity shares, जो मीटिंग में आए हुए इक्विटी शेयर्स है उनका अप्रूवल, उनका हाँ लेना ही पड़ता है अगर आपको private placement करना है तो, क्योंकि सीधी सी बात है कंपनी किसकी है, company existing equity share holder की है। ओके, now अब है इधर कि कंपनी जो है वो दो तरीकों से जो है private placement कर सकती है, एक राइट इशू, एक प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट। राइट इशू जो है अब ये private placement में क्यों आया है, तो इतना याद रखना क्योंकि राइट इशू में भी हम सेलेक्टेड ग्रुप ऑफ पीपल को ऑफर करते हैं। वो सेलेक्टेड ग्रुप कौन से हैं, अपने एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स है ना। जब भी हम बाहर वाले लोगों को ऑफर करने जाते हैं तो किसको हमको पहले ऑफर करना पड़ता है, याद है, हमको पहले अपने एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को ऑफर करना पड़ता है। तो इन्होंने राइट इशू को private placement में इसलिए डाला है कि अगर आपके जो एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स है वो less than two hundred, not exceeding two hundred है या लेस देन टू हंड्रेड है, ठीक है, तो आप जो राइट इशू करोगे वो private placement के अंडर भी।
आगे का लेक्चर कंटिन्यू करने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी कि एसजीसीए के लेक्चर्स दो तरीकों से चलते हैं, एक यूट्यूब सीरीज जैसे आप हमें अभी देख रहे हो और दूसरा हमारे खुद के प्रीमियम ऑनलाइन लाइव क्लासेस चलते हैं जहां पे आपको ये सारे टीचर्स आके उनके रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट पढ़ाते हैं और ये जीमीट पे होता है, लाइव सेशन होता है, interaction at a best level होता है और अगर आपके कुछ लेक्चर मिस भी हो जाते हैं तो उनकी रिकॉर्डिंग फैसिलिटीज आपको मिल जाती हैं। ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो ये सारे एडिशनल बेनिफिट्स हैं जो आपको प्रीमियम बैच ज्वाइन करने पे मिलेंगे। एसजीसीए आपको ये सारे कोर्सेज प्रोवाइड करता है और अगर आप इनमें से कोई भी कोर्सेज के लिए इंटरेस्टेड है तो आप हमें ये दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप या मैसेज कर सकते हैं। तो कंटिन्यू करते हैं हमारा आज का लेक्चर।
फॉल होगा क्योंकि private placement का भी कंडीशंस फुलफिल हो रहा है, क्योंकि आपने ग्रुप सेलेक्ट किया है, आइडेंटिफाई पीपल को ऑफर कर रहे हो, और ये right issue that is existing equity shares को ऑफर करने का भी कंडीशन फुलफिल कर रहा है। तो मतलब ये कॉमन है, right issue under B part also and right issue under D part also. क्या दोनों में आ सकते हैं? यस, दोनों में आ सकते, इतना याद रखना। इन्होंने वैसे ही आपको दिया है, please refer on page number forty four. अभी लास्ट पार्ट इसमें है प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट, वो पढ़ेंगे। अभी ये प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट मतलब कुछ नहीं, when a company issue specified security that is equity share और equity share that can be converted into equity share in future to a selected group of person on a preferential uh, basis, it is called preferential allotment. देखो क्या होता है, कभी कभार ना प्रेफरेंस दिया जाता है। private placement के अंदर ही कभी कभार प्रेफरेंस दिया जाता है अलॉटमेंट के लिए। कैसे प्रेफरेंस प्रेफरेंस दिया जाता है? जैसे कि मैंने private placement किया, ठीक है, तो हम देखते इतने सारे जो म्यूचुअल फंड कंपनी है या इंस्टीट्यूशंस है वो इंटरेस्टेड है अपने शेयर्स खरीदने में, तो हम उनमें से ही कुछ लोगों को प्रेफरेंस देंगे और बोलेंगे ठीक है ये वाले जो इक्विटी शेयर्स है हम पहले इनको इक्विटी शेयर्स देते हैं अपनी कंपनी का, ठीक है, क्योंकि इन लोगों से हमारा ज्यादा बेनिफिट होगा। और कभी कभार क्या होता है, जैसे मैंने आपको बोला कि हम देते हैं प्रेफरेंस उन लोगों को इक्विटी शेयर्स देने में जो कि कन्वर्टेबल है। कन्वर्टेबल मतलब ऐसे वाले प्रेफरेंस शेयर होल्डर या ऐसे वाले डिबेंचर होल्डर जिनको हमने कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स या कन्वर्टेबल डिबेंचर्स ऑफर किया था, तो अगर वो वाले इक्विटी शेयर्स उनको जा रहे हैं तो हम प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट में गिरते हैं, ठीक है। So to select group of person on a preferential basis, I think so आपको समझ में आ गया। इधर दो चीजें आएंगी, प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट कब आएगा, जब आपने private placement किया तो private placement में ही आप जब प्रेफरेंस बेसिस पे, सबको नहीं दे रहे, आप प्रेफरेंस बेसिस पे कुछ को सेलेक्ट कर रहे हो और कुछ को ही वो स्पेसिफाइड सिक्योरिटी आप उनको दे रहे हो, तो आप प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट में फॉल इन करोगे। दूसरा, आपने ऑलरेडी कन्वर्टेबल टाइप के कुछ सिक्योरिटीज ऑफर कर दिए थे, now they want to convert their holding into equity shares, तो ये भी क्या हुआ, एक प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट करने जैसा हुआ, क्योंकि आप दूसरों को ना ऑफर करके आप इनको इनको तो देना ही पड़ेगा क्योंकि they have opt for equity shares, तो आप इनको मना नहीं कर सकते। तो जब आप इनको इक्विटी शेयर्स दोगे, है ना, उनकी जो होल्डिंग है वो कन्वर्ट करोगे, तो उनका ऑटोमेटिकली क्या बोला जाएगा, उनको बोला जाएगा preferential allotment. I think so आपको समझ में आ गया है। So usually the company offer preferential allotment to promoter, existing share holder, employees, venture capitalist. देखो कहाँ कहाँ पे हम प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट ऑफर करते हैं, या तो हमारे जो प्रमोटर्स रहते हैं जिन्होंने कंपनी को फाइंड किया है, मतलब जिन्होंने कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया है, जिन्होंने कंपनी को खड़ा किया है, उनको हम प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट देंगे, ठीक है। या तो हम एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को कहाँ पे राइट इशू के थ्रू कर सकते हैं। एम्प्लॉइज को, है ना, मतलब मैंने बोला था एम्प्लॉइज को भी अगर आप पहला प्रेफरेंस दोगे, कहाँ पे देते हो आप, ईसॉस वगैरह टाइप में आप उनको पहले प्रेफरेंस दे रहे हो शेयर्स होल्डिंग में, तो वो भी कहाँ पे आएगा, private placement के अंदर प्रेफरेंशियल अलॉट में आएगा। वेंचर कैपिटलिस्टिक मतलब कुछ नहीं, जो हमने म्यूचुअल फंड कंपनीज देखा है, जो हमने इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की कैटेगरी में आप देखते हो, जो बड़े बड़े ऐसी कंपनीज होती हैं जो रेडी टू इन्वेस्ट रहती है, मतलब उनका काम ही ऐसा रहता है कि कंपनीज में इन्वेस्ट करना, ठीक है। ये बैंक भी हो सकती हैं, ये कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट भी हो सकती हैं जो रेडी होते हैं आपकी कंपनीज में इन्वेस्ट करने के लिए, तो इनको हम वेंचर कैपिटलिस्ट भी बोलते हैं। अब देखो इन्होंने इन बोला हुआ है ये जो ऑफर शेयर्स होते हैं वो फुल्ली पेड अप होते हैं and the applicant have to pay consideration in cash. Yes, तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है ये फुल्ली पेड अप क्यों है, क्योंकि इसमें जो सिक्योरिटीज आ रहे हैं वो कन्वर्ट हो रहे हैं जो ऑलरेडी कंपनी ने पेड अप करवा लिया है, इसीलिए उनको इक्विटी शेयर्स कौन से मिलेंगे, fully paid up equity shares मिलेंगे, ठीक है। Shares issued under preferential allotment have no voting right, ये तो समझ में आ गया, जो प्रेफरेंशियल इसके अंडर मिलेगा आपको, प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के अंदर कुछ अगर आ, मिलता है वो इक्विटी शेयर्स तो उसमें कोई वोटिंग राइट नहीं होगा। और सेम वे आपको स्पेशल रेजोल्यूशन लेना पड़ेगा अपने एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स को to make preferential allotment. Company usually go for preferential allotment as it does not only less time consuming but also involve less paper work and formalities. जैसे मैंने आपको private placement में ही बता दिया था कि क्यों कंपनी private placement या प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के थ्रू जाती है, क्योंकि इधर uh, ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं होती, एक ही कंपनी बहुत बहुत ज्यादा पैसा इन्वेस्ट कर देती है, तो हर एक इंसान के पास जाने की और उनसे पैसा मांगने की जरूरत नहीं पड़ती है, लेस फॉर्मेलिटीज रहते हैं, लेस पेपर वर्क रहते हैं, तो ये कभी भी कंपनी के लिए अच्छा रहता है। तो इधर आपको वेंचर कैपिटलिस्टिक मतलब दिया हुआ है, जो ऐसी कंपनीज में इन्वेस्ट करती हैं जिन, जिनका हाई पोटेंशियल रहता है फ्यूचर में, they usually buy companies equity shares. Okay, फिर आप private placement and preferential allotment difference क्या है वो पढ़ लेना, एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया है जो कि मैं पढ़ाती नहीं हूं इधर। तो हम नेक्स्ट लेक्चर में अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स ये कंप्लीट करेंगे। सो I hope आपको इतना जो भी पार्ट था वो आपको कंप्लीट समझ में आ गया। So meet you in next lecture, till then bye bye.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो जरूर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना कंटिन्यूअस नोटिफिकेशन के लिए, अपने ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड्स को शेयर कर देना, और अगर आपको ये वीडियो में कुछ पसंद आता है, कुछ सजेशन देना है तो जरूर हमें कमेंट करके बताना। सो, ये हमारे कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जहां पे आप हमारे साथ और अच्छे से जुड़ सकते हैं, तो जरूर फॉलो करना। So see you in next video, bye bye.